Namaskar Dosto, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को आजकल Rheumatoid Arthritis की प्रॉब्लम होती है, वात की समस्या होती है और उनके हाथ पैर में, खासकर जोड़ों में दर्द और सूजन होता है। बहुत ज़्यादा दर्द और सूजन होता है और वो ठीक नहीं होता। चाहे आप पेन किलर ले लीजिए, आराम ज़रूर लगेगा लेकिन ठीक नहीं होगा। तो आपको अगर Rheumatoid Arthritis की प्रॉब्लम है तो मैं आज एक बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव homeopathic medicine का कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूँ, जो मैं अपने क्लिनिक में काफ़ी सारे पेशेंट को मैंने दिया है और उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले हैं। तो आपको ये जानकारी आज मैं शेयर करूँगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा ईमेल आईडी kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी जानकारी चाहिए तो आप ले सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं और आज का टॉपिक है Rheumatoid Arthritis। Rheumatoid Arthritis एक ऑटोइम्यून Disease है जहाँ पर हमारे खुद के बॉडी के सेल्स ही हमारे नॉर्मल सेल्स को मारने लगते हैं। जो हमारा बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है, रोग प्रतिरोधक सिस्टम होता है, वो ख़राब हो जाता है, एक तरह से वो भ्रमित हो जाता है और वो हमारे जॉइंट्स में मोस्टली जाके, जो जॉइंट्स के नॉर्मल सेल है वहाँ पर जाके उसी सेल्स को, नॉर्मल सेल्स को ही मारने लगता है, जिसके कारण उस जगह पे Swelling होती है और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। जब आप चेक कराने जाते हैं तो आरए फैक्टर बढ़ा रहता है और फिर आपको डॉक्टर कुछ मेडिसिन्स देते हैं, कुछ पेन किलर देते हैं, आपको आराम लगता है और जैसे ही आप मेडिसिन बंद करते हैं सूजन और दर्द दोनों ही बढ़ जाता है। दोस्तों, अगर ये लगातार रहता है आपके शरीर में और Rheumatoid Arthritis ठीक नहीं होता या आराम आपको नहीं लगता है तो धीरे-धीरे आपकी जो हड्डियां हैं, खासकर जॉइंट्स जो हैं, वो पूरी तरीके से डिफॉर्म हो जाते हैं और उंगलियां टेढ़ी होने लगती हैं, हाथ पैर की उंगलियां टेढ़ी होने लगती हैं। Rheumatoid Arthritis में आपको जो बेस्ट homeopathic medicine का कॉम्बिनेशन लेना चाहिए, चलिए आज उसी कॉम्बिनेशन के बारे में हम बात करेंगे। इसमें पांच homeopathic medicine है। पहली मेडिसिन है रक्सटॉक्स। दोस्तों रक्सटॉक्स Rheumatoid Arthritis की सबसे बेस्ट और इफ़ेक्टिव दवा है। ये जॉइंट्स में असर करती है और जॉइंट्स में जो लिगामेंट है और जो टेंडन है वहाँ पर जो Swelling आई हुई है उसे ये ठीक करती है, pain को ये ठीक करती है। आपको चलने फिरने में दर्द होता है, खासकर छोटे जॉइंट्स में अगर आपको बहुत ज़्यादा pain और स्टिफनेस है, और ख़ासकर ये दर्द अगर आपका डैम्प वेदर में, ठंडियों में या जब रेनी सीज़न चालू होता है उस समय अगर ये बढ़ता है, जैसे ही बादल आते हैं वैसे ही बढ़ता है, तो रक्सटॉक्स बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। रक्सटॉक्स इसमें थर्टी सी एच पोटेंसी में इस कॉम्बिनेशन में Rheumatoid Arthritis कॉम्बिनेशन में डली हुई है। दूसरी दवा है Dulcamara। दोस्तों Dulcamara और रक्सटॉक्स सिस्टर मेडिसिन में इन्हें बोलूँगा, एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मैच करती हैं, खासकर डैम्प वेदर में, खासकर रेनी सीज़न में, ठंडियों में बहुत ज़्यादा अगर आपको दर्द हो, बहुत ज़्यादा अगर आपके जॉइंट्स में सूजन हो, तो Dulcamara बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है Rheumatoid Arthritis में। इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। Dulcamara भी आप थर्टी सी एच पोटेंसी में यूज़ करें। तीसरी मेडिसिन है Actaea spicata। दोस्तों Actaea spicata Rheumatoid Arthritis की बिल्कुल स्पेसिफिक मेडिसिन है, खासकर छोटे जॉइंट्स में, उंगलियों में अगर सूजन और दर्द बना रहता है, पैर की उंगलियों में, हाथ की उंगलियों में, रिस्ट में अगर सूजन और दर्द बहुत ज़्यादा है और आपके रीढ़ की हड्डी में सूजन और दर्द बहुत ज़्यादा है और ये जो दर्द और सूजन है वो इधर-उधर होता है, कभी इस हाथ में होगा, कभी उस हाथ में होगा, कभी उस पैर में होगा, कभी इस पैर में होगा, लेफ़्ट एंड राइट चलता रहता है। तो Actaea spicata बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। चौथी मेडिसिन इसमें Arnica डली हुई है। दोस्तों Arnica आपके जॉइंट्स के ब्लड सप्लाई को बढ़ाती है और ये दर्द को ठीक करती है। जब आप लेटने जाते हैं बहुत तेज़ दर्द होता है, जब आप आराम करते हैं बहुत तेज़ दर्द होता है, ऐसा लगता है कि पूरी मांसपेशियों में दर्द है, पूरे जॉइंट्स में दर्द है, दर्द ख़त्म ही नहीं हो रहा है। तो Arnica बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। Arnica भी आप थर्टी सी एच पोटेंसी में इस कॉम्बिनेशन में यूज़ करें। और नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन है Stellaria Media. Thirty C H potency में इसका उपयोग करें। यह Rheumatoid Arthritis को जड़ से ठीक करने की सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो ये पांचों मेडिसिन आपको होम्योपैथिक शॉप से लेके आना है, थर्टी एम एल की फाइल में लेके आना है। खाली सीसी भी एक लेके आइए जिसमें ड्रॉपर होना चाहिए, होम्योपैथिक शॉप में आसानी से मिल जाता है। और फिर आपको ये पांचों मेडिसिन बराबर मात्रा में मिलाना है। दस दस एम एल आप मिलाइए, दस एम एल आप Arnica थर्टी डाल दीजिए, दस एम एल आप Stellaria Media थर्टी डाल दीजिए, दस एम एल ही रक्सटॉक्स थर्टी डालिए, दस एम एल ही Dulcamara थर्टी डालिए और दस एम एल ही Actaea spicata थर्टी डालिए।
पचास एम एल हो गया, उसे हल्का हिला दीजिए, उसमें लिख दीजिए Rheumatoid Arthritis Combination. अब आप इसे यूज़ करें। इसे लगभग तीन से चार बूंद डायरेक्टली टंग में आप डालें, सीधा टंग में आप डालें, दिन में तीन से चार बार लें। अगर दर्द ज़्यादा है तो इसे पाँच से छः बार भी ले सकते हैं, दर्द कम होते जाए तो तीन से चार बार लीजिए। फिर उसे धीरे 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 दो तीन महीने तक लीजिए। Rheumatoid Arthritis मैं ये नहीं क्लेम करूँगा कि आपका पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगा या एक महीने में ठीक हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको टाइम लगता है। Rheumatoid Arthritis लगभग छः महीने एक साल में ठीक होगा। लेकिन ये मेडिसिन अगर आप पचास एम एल भी बना लेते हैं तो लगभग तीन महीने चल जाएगी और इतने में आपको पता चल जाएगा कि ये मेडिसिन आपके लिए इफ़ेक्टिव है। अगर ये मेडिसिन इफ़ेक्टिव है, पेन कम हुआ है, Swelling कम हुई है, आपकी तकलीफ़ कम हुई है, तो इसे आप लगातार लें जब तक आपकी समस्या ठीक ना हो जाए। इसमें छः महीने एक साल लग सकते हैं क्योंकि Rheumatoid Arthritis जल्दी ठीक होने वाली बीमारी नहीं है। लेकिन हाँ, इस कॉम्बिनेशन से आपकी प्रॉब्लम ठीक होगी। तो एक दो महीने यूज़ करके देखें, पहले आराम लगे। मुझे पूरा यकीन है कि आराम लगेगा क्योंकि मैं अपने क्लिनिक में ये पेशेंट्स को दे चुका हूँ इस तरह के कॉम्बिनेशंस और रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले। तो आप ज़रूर ये मेडिसिन यूज़ करके देखिएगा, आराम लगे तो मेडिसिन कंटिन्यू करिएगा और जब तक कंटिन्यू करिएगा जब तक आपको पूरी तरीके से ठीक ना हो जाए। इसमें समय ज़रूर लग सकता है लेकिन आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और हाँ, कुछ परहेज़ ज़रूर करें, खासकर Rheumatoid Arthritis है तो आप नॉन वेज जितना हो सके ना खाएं, दही का सेवन तो बिल्कुल ना करें और माठे, कढ़ी, इस तरह की खट्टी चीज़ों का सेवन आप बिल्कुल ना करें, तो आपको बहुत जल्दी आराम लगेगा। थोड़ा सा योगा करें और जल्दी आराम लगेगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर के सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.